हेलो फ्रेंड्स, आज हम विजय टिप्स यूट्यूब चैनल के ऊपर एडिशंस करनी सीखेंगे, जो हमें कंपटीशन एग्जाम के अंदर कई बार आती है। जैसे आपको कुछ क्वेश्चंस दिखाई दे रहे हैं। जैसे पहला क्वेश्चन हमारे पास, हमें five fifty five five hundred fifty five five thousand five hundred fifty five हमें इनको जोड़ करना है। अब इनको जोड़ करने के लिए हमारे पास काफ़ी टाइम लग जाता है। इसके लिए सीधा सा एक टेक्निक हम यूज़ करेंगे। जब भी हमें सेम नंबर्स डिजिट को जोड़ करना है, हमें विदाउट decimal है ये, तो हमारे पास एक दो तीन चार तक है, तो वन टू थ्री फोर आप ये लिखेंगे और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे फाइव से। फाइव से मल्टीप्लाई किया six thousand one hundred seventy, ये इन सभी का जोड़ हो गया हमारे पास। अब जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन में दिखाया गया, ये हमें decimal के अंदर दिया हुआ है। अब decimal वाले क्वेश्चंस के अंदर हम क्या करेंगे, one two three four five है तो जीरो decimal, क्योंकि हमें decimal के बाद लिखना है तो रिवर्स स्टार्ट करेंगे five four three two one, और सेवन है तो सेवन से मल्टीप्लाई। अब सेवन से मल्टीप्लाई पर हमारे पास क्या आ गया, three point eight zero two four seven, ये हमारे पास हमारा एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा। ऐसे ही आप सेम क्वेश्चन फर्स्ट की तरह क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए, हमारे पास फिफ्थ नंबर क्वेश्चन में हमें सिक्स दिया गया है, one two three four six and five six, तो one two three four five multiply by six, हमने सिक्स से मल्टीप्लाई किया तो सेवेंटी फोर थाउजेंड सेवेंटी, ये हमारे पास हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरह हम सेम देखें, हमारे पास क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया गया, इसके अंदर one two three and four है, तो हमारे पास मल्टीप्लाई होगा zero point four three two one into by eight, और जब बाई एट से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास तो हमारे पास जो वैल्यू बन जाएगी three point four five six eight, ये हमारी वैल्यू हो जाएगी। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड और फोर्थ में देखें, क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या है, three point three, three point three three, three point three three three, three point three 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 three, हमारे पास पॉइंट से आगे सिर्फ थ्री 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 है, तो सभी में तीन हमारे पास है, तो थ्री इंटू फोर क्योंकि चार टाइम्स हो गया, प्लस जीरो decimal, इनको देखिए one two and three and the four, तो four three two one that means twelve plus, और जीरो पॉइंट फोर थ्री टू को किससे मल्टीप्लाई करनी थी हमने, थ्री से, इनसे थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री से मल्टीप्लाई करने पर हमारे पास क्या आ गया, one point two nine six three. अब दोनों नंबर्स को अगर हम ऐड कर दें हमारे पास तो thirteen point two nine six three, ये हमारा आंसर बन जाएगा। एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन में देखें four thousand four hundred forty four point four, four hundred forty four point four four, forty four point four four four, four point four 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 four. अब इसके अंदर हमारे पास फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन की तरह दोनों ही चीज़ें इंक्लूड हो रही हैं। decimal से पहले देखिए one four two four three four and four four, तो हम क्या करेंगे वन टू थ्री फोर, इसको फोर से multiply and the plus decimal के बाद one two three and four, तो decimal क्या फोर थ्री टू वन, फिर फोर से मल्टीप्लाई वन टू थ्री फोर को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास फोर नाइन थ्री सिक्स आ गया। And the zero point four three two one को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे one point seven two eight four आ गया। दोनों को हमने ऐड कर दिया four nine three seven point seven two eight four ये हमारे पास हमारा आंसर बन जाएगा। ओके थैंक्स फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरा चैनल विजय टिप्स सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों मित्रों से भी इसको शेयर करें, मेरी वीडियो को लाइक करें। ये आपकी एक जो एडिशंस की वीडियो है वीडियो है कंपटीशन एग्जाम्स के अंदर हम काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है और आपकी इस मेथड से आप काफ़ी ज़्यादा टाइम भी सेव कर सकते हैं। Okay thanks friend.